नमस्कार, आज हम बनाने जा रहे हैं palak paneer. इसके लिए आपको चाहिए पालक के पत्ते। इसे हम अच्छी तरह से धो लेंगे पानी से। उसके बाद हम इसे कढ़ाई में डालेंगे। कढ़ाई में डालकर इसे थोड़ी देर पका लेंगे। जब यह पक जाए तीन चार मिनट के लिए, तब हम इसे मिक्सर में डाल के पीस लेंगे। और ये देखिए इस तरह से हम इसका पेस्ट बना लेंगे। और ये है पनीर। ये पनीर इस, इसको मैंने घर पर ही बनाया है, इसलिए ये दिखने में इतना स्पॉन्जी नहीं लग रहा है, लेकिन खाने में बहुत टेस्टी होता है। ये देखिए, इसको मैंने काट लिया, अब तेल गरम कर लिया। अब गरम तेल में इसे हल्का फ्राई करेंगे। ये देखिए, इस तरह से आपको फ्राई कर लेना है। फ्राई करके हम इसे तल लेंगे। इसे बनाने के लिए मैंने एक टमाटर और एक प्याज और अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। पहले हम टमाटर का कद्दूकस कर लेंगे, टमाटर और प्याज दोनों को। उसके बाद हम पैन में तेल गरम होने देंगे और बचे हुए तेल में भी बना सकते हैं। ये देखिए पनीर, तले हुए पनीर में जो तेल बचा हुआ था उसे मैंने पहले प्याज को डाला, प्याज कद्दूकस किया हुआ प्याज को। उसके बाद मैं इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालूँगी। ये मैंने पेस्ट डाल दिया। अब इसे भी हम थोड़ी देर फ्राई कर लेंगे ताकि इसमें अदरक लहसुन और प्याज का स्मेल ना आए। फिर हम इसमें डालेंगे कद्दूकस किए हुए टमाटर को। स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा हल्दी। अगर आपको ये कलर पसंद ना हो तो, अगर आप कलर थोड़ा चेंज करना चाहते हैं, थोड़ा ग्रीनिश से येलोइश में आएगा। और फिर हम इसमें डालेंगे सब्जी मसाला। कोई सा भी सब्जी मसाला जो आप यूज़ करते हैं उसे आप डाल सकते हैं, और तीखापन जैसे आपका मर्जी। मैं इसे बच्चे के लिए बना रही हूँ, इसलिए मैं इसको बिल्कुल ही तीखा नहीं बना रही हूँ। ये देखिए, इस ये मसाला पक चुका है। अब इसमें हम पालक को डाल देंगे। डालकर इसे थोड़ा उबलने देंगे ताकि इसमें ये सारे मिक्स हो जाए और टेस्ट अच्छी तरह से आए। ये देखिए, ये उबल रहा है। अब हम इसमें पनीर को डाल देंगे।
अगर आप चाहे तो थोड़ा ग्रेवी वाला भी बना सकते हो, अगर आप चाहे तो सूखा सूखा भी बना सकते हो, जैसे आपका मर्ज़ी। अगर आपको ग्रेवी चाहिए तो थोड़ा पहले ही गैस ऑफ़ कर दे। ये खाने में बहुत टेस्टी होता है, बच्चों को ये बहुत पसंद आता है। ये देखिए अब हमारा palak paneer तैयार है। मैंने थोड़ा हल्दी डाला था, इसलिए देखिए अब इसका कलर पकने के बाद इस तरह आया है। अगर आपको हमारा ये रेसिपी पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।